हेलो गाइस, आज मैं एक ubtan लेके आई हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त ubtan है और ubtan को कौन नहीं जानता। ubtan को सब लोग जानते होंगे कि ये दुल्हन को लगाया जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये दुल्हन को ही लगाया जाए। आज मैंने अपने ऊपर इसको ट्राई किया है और आप देख सकते हो मेरी स्किन का जो ग्लो है, जो मेरी स्किन का जो कलर है वो पहले से ज़्यादा लाइट लग रहा है। आज मैंने इस ubtan को ट्राई किया है, तो मेरे वीडियो को स्किप मत करना, पूरा डिटेल में देखना। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि मैंने इसको कैसे बनाया है और कैसे ट्राई किया है। तो वीडियो को स्टार्ट करती हूँ।
Hello everyone, welcome to Sharda. कैसे हो आप सब? I hope आप ठीक होंगे। तो दोस्तों, अगर आपके यहाँ किसी की शादी है या किसी रिश्तेदार की शादी है तो वहाँ जाने से पहले आपको पाँच दिन तक इसको लगातार लगाना है। पाँच दिन तक आप इसको लगातार यूज करती रहोगी। जो आपके फेशियल हेयर होते हैं तो जिनके बहुत सारे हो जाते हैं वो देखने में बहुत ख़राब लगते हैं, तो वो क्या, ये ubtan क्या करेगा, आपकी जो फेशियल हेयर होते हैं इनको ये हटाएगा। तो आपको ये तो गाइस, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना और मेरे चैनल पे आप नए नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, नहीं तो जो मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आप तक नहीं पहुंच पाएगा। और ऑल पे ही दबाना, तभी मेरा जो वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंचेगा।
तो गाइस, ubtan को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें एक chammach besan ले रही हूँ और फिर मैं इसमें एक chammach aata लूँगी। ये देखो, एक chammach aata ले रही हूँ मैं। और फिर इसमें थोड़ा सा टर्मरिक हमको ऐड करना है। तो देख सकते हो आप कितना टर्मरिक है, बस इतना ही आपको लेना है। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी castor oil. Castor oil सर्दियों के लिए बहुत अच्छा होता है, तो आप इसको ज़रूर यूज करना। और फिर मैं ले रही हूँ रॉ मिल्क। रॉ मिल्क हमको ज़रूर लेना है, कच्चा दूध जो होता है, इससे आपकी स्किन के बहुत ही अच्छा बेनिफिट होगा, बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। ubtan में ये चीज़ ज़रूरी होती है। अब अच्छे से mix कर लेंगे इसको। तो गाइस, मैं आपको अपने फेस पे लगा के दिखा रही हूँ। पूरे फेस पे आपको लगा लेना है और अपने हाथों पे भी लगाना है। आपको क्या करना है, जब आप nahane jao उससे पहले आप इसको लगा लो, 20 minut tak छोड़ दो। और आपको क्या करना है, इसको पूरा ड्राई नहीं होने देना है, थोड़ा बहुत आपको इसको हल्का सा गीला रखना पड़ेगा। तो आप क्या करोगे, इसको अपने हाथों से उतारना है, पानी से वॉश नहीं करना, डायरेक्ट अपने हाथों से उतारना है।
तो मैं आपको दिखाऊंगी कैसे इसको अपने हाथों से उतारेंगे। तो देखो गाइस, मैं ये मेरा ड्राई हो चुका है और मैं इसको अपने हाथों से उतार रही हूँ। तो आप देख सकते हो मैं कैसे इसको अपने हाथों से उतार रही हूँ। जैसे एक दुल्हन को जो ubtan लगता है, हल्दी लगती है, जब हम उतारते हैं वैसे। तो आप देख सकते हो मैं अपने हाथों से उतार, इससे क्या होता है कि जो आपके fesiyal hair होते हैं वो भी थोड़े थोड़े रिमूव हो जाते हैं। तो आप देख सकते हो मैं अपने हाथों से उसको उतार रही हूँ। तो आपको भी ऐसे ही करना है। ये क्या बहुत आसानी से उतर जाएगा क्योंकि हमने इसमें ऑयल मिलाया है। तो मैं अब इसको अपने हाथों से अच्छे से उतार लूँगी। ये देखो लगभग हमारा उतर ही चुका है। मैं थोड़ा गीला कर लूँगी इसको तो अच्छे से उतर जाएगा ये। तो देखो दोस्तों, मेरा पूरा ये उतर गया है। अब मैं आपको चेहरा धो के दिखा रही हूँ। तो मैं इसको वॉश करके आती हूँ।
गाइस, मैं अपना चेहरा धो के आ गई हूँ और आप देख सकते हो मेरी स्किन पे कितना फ़र्क नज़र आ रहा है। तो मैंने अपने हाथों को भी वॉश कर लिया है और अपना चेहरा भी वॉश करके आ गई हूँ मैं। और आप देख सकते हो मेरा चेहरे पे कितना निखार आ गया है, कितना ग्लो आ गया है। तो गाइस, आप इसको ज़रूर ट्राई करना। अब मैं क्या, क्या मेरी स्किन थोड़ी ड्राई लग रही है तो मैं थोड़ा मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लेती हूँ, जिससे क्या हमारे को, हमको स्किन पे ड्राई नहीं लगेगा। अब मैं थोड़ा मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लेती हूँ।
तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो मेरे वीडियो को इंतज़ार करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, बाय बाय।